आप सभी को मेरी तरफ से जय माता दी। जी, मेरा नाम लवली है और मैं पंजाब में रहती हूँ। निधि जी के कहने पे मैं ये वीडियो बना रही हूँ क्योंकि मैंने उस, उनको अपना गुरु मान लिया है। एक्चुअली मैं डिप्रेशन, एंजाइटी के पेशेंट हूँ और मुझे इतने ज़्यादा अटैक्स आते थे, इतने ज़्यादा अटैक्स आते थे, मतलब दिल करता था कि मैं खुद को मार लूँ, जान से ख़त्म कर लूँ। पैनिक अटैक आते थे और मुझे लगता था कि मुझे सांस नहीं आ रही है, मैं अभी मर जाऊंगी। बॉडी मेरी ठंडी पड़ने लगती थी या गैस्ट्रिक प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हो जाती थी। तो मैं ये कंडीशन से दो साल से गुज़र रही हूँ, बट बीच में थोड़ा सा मेरा डिप्रेशन का प्रॉब्लम ठीक भी हुआ था, बट ये है कि स्ट्रेस होता है तब फिर से क्लिक करता है ये प्रॉब्लम, फिर से ट्रिगर्ड करता है। तो मेरे साथ कुछ ऐसा इंसिडेंस हुआ कि मुझे फिर से ये प्रॉब्लम हुई और मुझे पैनिक अटैक आया। फिर इतना ज़्यादा ये प्रॉब्लम बढ़ गई ना कि फिर मुझे, मैंने निधि जी से कांटेक्ट किया। मैं निधि जी की सब्सक्राइबर ही हूँ और मैंने उनसे कांटेक्ट किया, उनसे अपना पीएलआर करवाया। उन्होंने ऑनलाइन ही किया, मीन्स मैंने उनसे बोला कि रीडिंग करिए मेरे बारे में, क्योंकि मैं ऑनलाइन पीएलआर नहीं करवा सकती थी, डिस्टर्बेंस बहुत होता है घर में इस कारण। तो मैंने जब वो करवाया तो उन्होंने जो मेरे पास्ट बर्थ के बारे में बताया, उसके कारण ही मुझे अभी ये जो डिप्रेशन एंजाइटी की प्रॉब्लम हुई है उससे रिलेटेड ही है। अगर वो मुझे परमिशन देंगी तो फिर मैं आने आ, आने वाले टाइम पे वो भी आपसे शेयर करूंगी कि क्या उन्होंने मेरे बारे में बताया था। मगर मुझे मेरा जो प्रॉब्लम है वो मेरे पास्ट लाइफ के कारण ही है और मैंने अपना इसके कारण अपना प्रेजेंट भी ख़राब किया। मीन्स मुझे अब अपना प्रेजेंट और फ्यूचर दोनों ठीक करना है। तो उन्होंने जो जो मुझे चीज़ें फॉलो करने के लिए बोला, उन्होंने मुझे बोला कि सोने से पहले आपको भगवान के नाम के लिए चिट्ठी लिखनी है, अपने मार्गदर्शक अपने मार्गदर्शक को याद करिए या वॉक करिए, या और भी उन्होंने दो चार चीज़ें मुझे बोली है, मैं वो कर रही हूँ। और मीन्स मैं पहले बहुत जॉली नेचर की थी, बट आफ्टर मैरिज ऐसी प्रॉब्लम्स हुई मेरी लाइफ में कि मेरी खुशियाँ सारी ख़त्म हो गई बिल्कुल। तो उन्होंने बोला कि आपको खुश रहने के लिए दूसरों को खुश करना पड़ेगा। जैसे अभी मैं पशु पक्षियों को खाना देने लगी हूँ, पहले आपको भगवान के नाम के लिए चिट्ठी लिखनी है, अपने मार्गदर्शक अपने मार्गदर्शक को याद करिए या वॉक करिए, या और भी उन्होंने दो चार चीज़ें मुझे बोली है, मैं वो कर रही हूँ। और मीन्स मैं पहले बहुत जॉली नेचर की थी, बट आफ्टर मैरिज ऐसी प्रॉब्लम्स हुई मेरी लाइफ में कि मेरी खुशियाँ सारी ख़त्म हो गई, बिल्कुल। तो उन्होंने बोला कि आपको खुश रहने के लिए दूसरों को खुश करना पड़ेगा। जैसे अभी मैं पशु पक्षियों को खाना देने लगी हूँ या डॉग्स को गा, गाय को खाना देने लगी हूँ, प्लांट्स की सेवा करिए आप। छोटी छोटी चीज़ों में खुशियाँ ढूंढनी है हमें। तो मेरा उसके बाद से जो उन्होंने मुझे चीज़ें फॉलो करने के लिए बोली, उसके बाद से मेरा अटैक, मुझे एंजाइटी अटैक नहीं आया है और मैं अपने आप में खुश रहने लगी हूँ। दूसरे मुझे कुछ बोलते भी है तो ठीक है, मैं एक कान से सुन के एक कान से निकाल देती हूँ और मैं सिर्फ पॉजिटिव चीज़ें सोचती हूँ। पहले नहीं तो किसी बात को लेके पकड़ के बैठ जाती थी और वो सोचती रहती थी, माइंड में मेरे चलता रहता था कि इसने मुझे ऐसा क्यों बोला, ऐसा क्यों किया, झूठे एलिगेशंस क्यों लगाए। बट अब मैं वो चीज़ें इग्नोर करने लगी हूँ। और भी बहुत सी चीज़ें हैं। तो मैं ये कहना चाहती हूँ कि अगर आपको खुश रहना है अपनी लाइफ में, अपनी बीमारियों को ख़त्म करना है, तो आप मेडिटेशन करिए, आप पशु पक्षियों को खाना दीजिए, प्लांट्स की सेवा करिए। आप दूसरों की अगर हम बात मानेंगे, दूसरों की बात हम सुनेंगे ना, तो हमें सिर्फ और सिर्फ टेंशन होगी। हमें उस टेंशन से बाहर निकलना है, क्योंकि टेंशन ही सारी बीमारियों का की जड़ है। तो मैं आगे आने वाले टाइम पे, उन्होंने मुझे बोला है निधि जी ने कि आगे आने वाले टाइम पे तुम बहुत आगे जाने वाली हो और कुछ बहुत अच्छा करने वाली हो। जब मैं वो काम करूँगी तो मैं फिर से वीडियो डालूँगी, फिर से वीडियो बना के आपको अपडेट करूँगी कि मैं कल क्या थी और अब क्या हो गई हूँ। आपसे क्षमा चाहती हूँ अगर कोई भी गलती हुई या किसी चीज़ का बुरा लगा हो। फिर मिलेंगे।